नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Competition Community में। दोस्तों, CGPSC Mains कोर्स का जो हमारा एक कंसेप्ट सीरीज चल रहा है उसमें आज हम देखने वाले हैं समाजशास्त्र। तो समाजशास्त्र में हमने एक ऐसा टॉपिक चुना है जो हमारे समाज से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे हमारा जनरीति, जनरीति के साथ साथ हम लोकाचार, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो चलिए हेडिंग देते हैं हम समाजशास्त्र। सबसे पहले आज का जो बेसिक टॉपिक है वो हमारा है सोशियोलॉजी, और इस समाजशास्त्र में आज हम देखने वाले हैं सोशल नॉर्म्स के बारे में। ध्यान रखिएगा, सोशल नॉर्म्स अर्थात सामाजिक मानदंड, ठीक, जिसके अंतर्गत आज हम पढ़ने वाले हैं लोक रीति या जन रीति, जो आपके सिलेबस में दिया गया है उसी को लिख देता हूं, जन रीति, ठीक, साथ ही साथ लोकाचार। लोकाचार इसे हम English में क्या कहेंगे ये भी जान लीजिए, इसको हम कहेंगे folkways, folk, folkways. Then after लोकाचार को हम कहते हैं मोर्स। समझिएगा आराम से, फोकवेज एंड मोर्स क्या है ये? तो ये जो दोनों, जो आप जन रीति और जो ये लोकाचार देख रहे हैं, एक्चुअली में ये दोनों के दोनों सामाजिक मानदंड है, सामाजिक प्रतिमान है। ध्यान रखिएगा, प्रतिमान या मानदंड, मानदंड। तो सबसे पहले आपको थोड़ा सा इसके बारे में समझना पड़ेगा, what is mean by social norms. प्रत्येक समाज, जिस समाज में बहुत अलग-अलग प्रकार के लोग होते हैं, हर व्यक्ति का अपना अपना समाज में अपना अपना निर्धारित कार्य होता है, और इतने बड़े मास पैमाने पे जो जनसमूह होता है उसको नियंत्रण स्थापित करने के लिए समाज जो नैतिक नियम कानून स्थापित करता है उसी को हम सामाजिक मानदंड कहते हैं। हम और आप दैनिक जीवन में देखिए, अभी तो वयस्क हो चुके हैं तो अब सारी चीजों के बारे में जान चुके हैं, लेकिन अगर कोई एक बच्चा है, ठीक, देखिए, अगर वो सुबह उठता है, वो ब्रश करता है, अपने पेरेंट्स को आदर करता है, स्कूल जाता है, सर, टीचर्स को गुड मॉर्निंग करता है, दोस्तों के साथ हैंडशेक करता है, तो कहीं ना कहीं आप समझिए कि वह किसी न किसी सामाजिक मानदंड का पालन कर रहा है। ठीक है, यानी कि व्यक्ति का जितना भी आचरण है जो समाज में रह रहा है, ऐसे व्यक्ति जो है निश्चित रूप से किसी न किसी सामाजिक मानदंड या किसी न किसी सामाजिक प्रतिमान का पालन करता हुआ आपको नजर आएगा। आम बोलचाल की भाषा में जब हम उसको पिन आउट करेंगे तब वो चीज पता चलता है कि हाँ ये चीजें हैं सामाजिक मानदंड। जैसे कि अगर मैं आपको बोल दूं बड़ों का आदर करना, वो सामाजिक मानदंड है। ठीक, जैसे कि सड़क के एक साइड चलना, लेफ्ट साइड चलना, ये भी एक सामाजिक मानदंड है।
ठीक है। तो आपको ये बताने का प्रयास कर रहा हूं कि मैं समाज में जितने भी नियम कानून हैं, सभी नियम कानून जो है इसी सामाजिक मानदंड के अनुसार आते हैं या इसी सामाजिक मानदंड के अनुरूप आते हैं, इसी के अंदर आते हैं। अब बात कर लेते हैं इसी के दो पैमाने की बात है, ठीक। तो दो तरीके हैं समाज में अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण के। औपचारिक सामाजिक नियंत्रण अलग है, ध्यान रखिएगा। अगर हम यहाँ पर कहें कि ये सामाजिक आपका नॉर्म्स ये क्या करते हैं, समाज में सोशल कंट्रोल करने का काम करते हैं, अर्थात समाज में सामाजिक नियंत्रण स्थापित करने का काम करते हैं। तो इसके दो तरीके हैं, एक होता है औपचारिक, औपचारिक और एक होता है अनौपचारिक। फॉर्मल, औपचारिक और अनौपचारिक। औपचारिक को हम कहेंगे फॉर्मल और इसको हम कहेंगे इनफॉर्मल, ठीक है। अब देखिएगा जो औपचारिक जो तरीके हैं, ठीक, अर्थात जिस चीज को समाज में जानबूझ के विधिवत स्थापित किया जाता है, ऐसे सभी तरीकों को औपचारिक तरीका कहा जाता है, जिसको विशेष कानून के अंतर्गत स्थापित किया जाता है, उसी को हम क्या कहेंगे, औपचारिक तरीके। औपचारिक तरीके के अंतर्गत क्या आएगा? औपचारिक तरीके के अंतर्गत आता है जितने भी समाज में कानून है वो आएगा। सामाजिक कानून नहीं, हमारा ये जो लॉ वाला कानून, ठीक है, क्योंकि एक सामाजिक संस्था है संसद, विधानसभा, जो कि इस प्रकार के नियम बनाने का काम करती है। तो एक निश्चित संस्था द्वारा जो समाज के नियम को या समाज के लोगों को नियंत्रण स्थापित करने के लिए जो प्रतिमान बनाए जाते हैं, उसी को हम कानून के नाम से जानते हैं। समाज में ऐसे बहुत सारे प्रतिमान हैं जो कानून नहीं बनाता है, लेकिन समाज के ही सदस्य बनाते हैं। समाज जो है सामूहिक रूप से अपने ही सदस्यों के ऊपर नियंत्रण स्थापित करने के लिए क्या बना देता है, बहुत सारे नियम, ठीक है, ताकि वह जो हर एक स्टेप में उसको हर चीज के बारे में सोचना ना पड़े। मतलब एक्चुअली में ये नियम जो है, है क्या, जैसे हम गाड़ी चलाते हैं, ठीक है, शुरू में जब हम गाड़ी चलाते हैं, पहला दिन अगर कोई व्यक्ति का, तो वो एक व्यक्ति चार चीजों पे ध्यान रखता है। लेफ्ट हैंड में जो हमारा क्लच है उस पर, ठीक है, राइट हैंड में हमारा ब्रेक है, ठीक है, लेफ्ट हैंड में हमारा गियर है और राइट पैर में, मतलब लेफ्ट पैर में हमारा गियर है और राइट पैर में हमारा ब्रेक। तो एक व्यक्ति जब ध्यान रखना, जब वो एक्सलेटर देता है, ठीक, तो कभी कभी वो क्लच को छोड़ नहीं पाता, कभी क्लच को छोड़ देता है तो एक्सलेटर भी जोर से दे देता है, तो ब्रेक दबाते नहीं बनता है। तो चार चीजों पे कोऑर्डिनेट शुरू में नहीं कर पाता, करता है क्या नहीं, जब ये धीरे धीरे आदत बनते जाता है तो चारों हाथ का कोऑर्डिनेट आराम से, उसके बाद साइड में पुष्पा टाइप का ऐसे मोबाइल लगा के आदमी घूमते रहते हैं, पान भी खा रहे हैं, थूक भी रहे हैं, गाड़ी भी चला रहे हैं, समझ में आ रहा है ना, ठीक, एक हाथ में गाड़ी चला रहे हैं, एक हाथ में फोन रख के बात कर रहे हैं और और भी कुछ सोच रहे हैं, समझ लीजिए इस स्तर के हैं। तो मतलब वो क्या बन गया उसका आदत, लेकिन वो गलत आदत है, ठीक, पुलिस उसको पकड़ लेगी, उसको दंड स्थापित करेगी। क्यों? क्योंकि इसने एक सामाजिक प्रतिमान का उल्लंघन किया। क्या प्रतिमान? कि गाड़ी चलाते हुए कभी भी आपको फोन पे बात नहीं करना है, खुद तो दुर्घटनाग्रस्त हो गए, दूसरों को भी ठोक के दुर्घटनाग्रस्त कर दोगे। तो चलिए आज हम इसी के बात करते हैं। इसी अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण के नियंत्रण के अंतर्गत जनरीति और लोकाचार आता है, फोकवेज एंड मोर्स आता है। क्लियर है? यहाँ फोकवेज, फोकवेज एंड मोर्स। अब मैं आपको बता देता हूं फोकवेज के बारे में। देखिए फोकवेज, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, जनरीति कहते हैं। देखिए वास्तव में ये सब चीजें बहुत दिनों से प्रचलित थी, लेकिन इस चीज को समाजशास्त्र में स्थापित करने का काम एक समाजशास्त्री ने किया था। इसका नाम था समनर। ध्यान रखिएगा, अच्छे से याद रखिएगा, समनर। इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, ध्यान रखिएगा, कब, 1906 में, फोकवेज, फोकवेज, ध्यान रखिएगा। और इन्होंने कहा था कि जितने सामाजिक नियम कानून होते हैं वो सभी के सभी फोकवेज के अंतर्गत आते हैं, ठीक। लेकिन प्रमुख रूप से इन्होंने ध्यान दीजिएगा, फोकवेज के अंतर्गत इन्होंने यह बताया कि जितने भी सामाजिक नियम है, नियम है, जितने भी लॉज हैं, उनको इन्होंने केवल दो कैटेगरी में डिवाइड किया था। एक वही हमारा सिलेबस, सिलेबस के अनुसार जो जिसको हम जन रीति कहते हैं, और वही दूसरा जो हमारा लोकाचार है, लोकाचार। तो पहली बात ध्यान रखिएगा, ये दोनों कंसेप्ट किसके द्वारा दिया गया, समनर के द्वारा। कब दिया गया, 1906 में। कहाँ दिया गया, एक पुस्तक थी इनका फोकवेज, इसी में दिया गया है, ठीक है। अब जनरीति किसे कहते हैं, ध्यान रखिएगा, जनरीति कैसे किसे कहते हैं। देखिए एक होता है, एक व्यक्ति है, समझिएगा इस चीज को, ठीक। अगर मैं सीधा सीधा कहूँ तो थोड़ा लेट हो जाएगा, लेकिन मैं आपको चाह रहा हूँ कि थोड़ा डिटेल बता दूं। व्यक्ति व्यक्ति जब व्यक्ति की कुछ आदत बन जाती है, समझिएगा, एक व्यक्ति की आदत और उस आदत को एक समूह ने पालन कर लिया, ध्यान रखिएगा, एक व्यक्ति ने एक किसी आदत को अपनाया, जैसे कि यह वाला आदत, पुष्पा वाला आदत, ठीक है, समझ में आ रहा है, धोनी के हेयर कट वाला आदत, सामाजिक चीज है ना, बता रहा हूं मैं आपको। या ठीक, जैसे कोई एक्टर आ जाता है एक विशेष प्रकार का शर्ट पहन के या विशेष प्रकार का पेंट पहन के, कोई एक नया फैशन के साथ। चलिए, तो एक व्यक्ति ने क्या अपनाया, एक आदत को अपनाया जिसको मूवी के रूप में आपने बार बार देखा, उसी को जब एक समूह अपना लेता है, ध्यान रखिएगा, एक समूह अपना लेता है, तब उसी को हम जनरीति कहते हैं। जनरीति कुछ नहीं है, समूह की आदतें हैं, ठीक है। आप इसको क्या कैसे लिख सकते हो, जनरीति जो है जनता की आदत है, जनता की आदत है, अर्थात यह समूह की आदत है, समूह की आदत है, यानी कि हम क्या कहेंगे इसको, ग्रुप बिहेवियर कहेंगे, ग्रुप बिहेवियर।
It is a group behaviour, अर्थात समूह की आदत को ही हम जनरीति कहते हैं। ध्यान रखिएगा, फोकवेज कहते हैं। आया समझ में? अब मैं आपको यह बता दूं यह है क्या, क्यों इस चीज को निर्माण किया गया। अब देखिएगा, जब समूह ने इस चीज को अपना लिया तो समूह क्या अपेक्षा कर रहा है, ध्यान रखिएगा। समूह ने इसको अपना लिया यानी समूह चाहता है कि इस चीज को आप करें, समझ में आ रहा है? समूह चाहता है आप इस चीज को, इस नियम को पालन करते रहें, क्योंकि हालांकि अगर पालन नहीं करेंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन पालन करेंगे तो एक सही सामाजिक मानदंड स्थापित रहेगा समाज में। ठीक है, इसके बारे में आपको और कुछ परिभाषा बताता हूं जिसके माध्यम से ये चीजें आपको और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। ठीक है, जैसे कि इसे हम क्या कहते हैं, जनरीति को ही हम कहते हैं समाज में, ध्यान रखिएगा, आचरण के मान्य तरीके, आचरण के मान्य या स्वीकृत तरीके, स्वीकृत तरीके। अगर आप कुछ इस प्रकार से लिखना चाहें, जनरीतियां आचरण के मान्य या स्वीकृत तरीके हैं, तो कोई गलत नहीं होगा। इसे हम क्या बताते हैं भाई, इसे हम बताते हैं रिकॉग्नाइज्ड, रिकॉग्नाइज्ड और accepted, accepted way of behaving. ध्यान रखिएगा, ये क्या है, जनरीति आचरण के मान्य या स्वीकृत तरीके हैं। अब इस चीज को थोड़ा सा आप समझिएगा, ठीक है। जब हम इस चीज को हम ये बोलते हैं कि यह आचरण के मान्य तरीके हैं, तो इससे मतलब ये हो गया कि यह अपेक्षित व्यवहार है, अपेक्षित व्यवहार है, ध्यान रखिएगा, ठीक, अपेक्षित व्यवहार है, ना कि, ध्यान रखिएगा, ठीक, अनिवार्य। इस चीज को भी मैं समझा दे रहा हूं, ठीक। It is a should behaviour, should behaviour not must behaviour. ध्यान रखिएगा, दो बिहेवियर होते हैं, शुड बिहेवियर, मस्ट बिहेवियर। अपेक्षित व्यवहार, अनिवार्य व्यवहार क्या होता है, ध्यान रखिएगा। अपेक्षित व्यवहार होता है जिसको आप कर सकते हैं, अगर नहीं करेंगे तो कोई गलती नहीं होगी। जैसे कि स्कूल आप जा रहे हो, ठीक, ड्रेस पहनना है आपको, ठीक है, और बैग लेके जाना है, तो ये क्या है, ठीक है, ड्रेस पहन के जाना और बैग लेके जाना, ये आपका अनिवार्य बिहेवियर हो गया, मस्ट बिहेवियर हो गया, ठीक है। अपेक्षित व्यवहार कुछ छोटी मोटी चीजें हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक। जैसे कि मान लीजिए आपसे अपेक्षा की जाती है कि आप सभी बुक्स लेके जाएं, लेकिन गलती से आप कभी एक आध बुक्स आपसे छूट जाए, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, एक आध बुक की बात कर रहे हैं ना, ठीक है, तो उसको हम अपेक्षित व्यवहार है उसको थोड़ा मोड़ा सह सकते हैं, ठीक, वो टॉलरेंस है। तो अपेक्षित व्यवहार का मतलब होता है समाज आपसे एक निश्चित व्यवहार की अपेक्षा करता है, लेकिन अगर आप इस प्रकार के व्यवहार में अगर आप नहीं कर पाते हो तो कोई दंड स्पष्ट रूप से नहीं मिलेगा। हाँ, हंसी मजाक के पात्र जरूर हो जाओगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, कभी भी जनरीति का उल्लंघन होता है तो लोगों का हंसी मजाक उड़ाया जाता है, ठीक है, मतलब उसको समाज में कोई सामाजिक नियम के हिसाब से कोई दंड नहीं दिया जाता है या समाज से उसको बाहर नहीं निकाल निकाल दिया जाता है। समाज में उसको हल्का सा हंसी मजाक उड़ाया जाता है, ठीक है। जैसे कि आपको उदाहरण बता दे रहा हूँ कि समाज में ये प्रचलन है कि हम अपने से बड़ों को मिलते हैं तो हम आदर करते हैं, नमस्कार करते हैं, पैर छूते हैं। अगर कोई बुजुर्ग व्यक्ति, बड़ा व्यक्ति, हमसे बड़ा व्यक्ति हमसे मिलता है, अगर हम इस प्रकार का अभिवादन उसका नहीं करते हैं, क्या होगा? समाज में वो जाएगा, वो बोलेगा यार मैंने उससे मिला, ठीक है, वो मेरे साथ ऐसा व्यवहार किया, मुझसे ठीक से मिला नहीं, ना तो मेरा पैर छुआ, ना तो मुझको अभिवादन किया, और समाज में वो इस प्रकार से बोलेगा, घूम फिर के आपके कानों तक पहुंच जाएगा कि तुमने इस प्रकार का किया था। कहने का मेरा मतलब है कोई समाज कोई दंड नहीं देने जा रहा है, लेकिन समाज में अगर इस प्रकार के व्यवहार आप करेंगे तो क्या कहा जाएगा कि आपसे अपेक्षित व्यवहार था लेकिन किया नहीं, ठीक, नहीं करने पे कोई दंड नहीं मिलता, करेंगे तो आपके समाज में वाहवाही जरूर होगी कि हाँ भाई बहुत सुसंस्कारी बंदा है, अच्छा बच्चा है, ठीक है, आपको थोड़ा सा बड़प्पन मिलेगा। तो ये बड़ा सिंपल सा है, जन रीतियां आचरण के मान या स्वीकृत तरीके, रिकॉग्नाइज्ड और accepted way of behaving in society. It is the should behaviour, not must behaviour. ध्यान रखिएगा, it is a should behaviour, it is not a must behaviour. It means that कि इसको आपको करना अनिवार्य नहीं है, करेंगे तो बढ़िया रहे, नहीं करेंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे आपने किसी को नमस्कार नहीं किया, हाँ तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, वो जाके एक, एक दो व्यक्ति से बोलेगा, ऐसा नहीं कि वो पुलिस भेज देगा या आर्मी भेज देगा या ठीक दो चार लोगों को भेज देगा, जाओ उसको पकड़ के लाओ मेरे दरबार में, ऐसा कुछ नहीं करने वाला है, ठीक है। अब आ जाइए लोकाचार के। लोकाचार कुछ और नहीं है, यही वाला है, ध्यान रखिएगा ये, ठीक, अनिवार्य बिहेवियर है, अनिवार्य, इसको आपको करना ही पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा लोकाचार, लोकाचार जिसे हम इंग्लिश में मोर्स कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं इंग्लिश में मोर्स, ठीक है। समाज में यह क्या है, ये एक खास प्रकार के, समझिएगा, ये एक खास प्रकार के सामाजिक नियम है, ठीक, जो कि बाध्यकारी हैं, बाध्यकारी है, मतलब इसको करना अनिवार्य है। अगर आप इसको नहीं फॉलो करोगे तो यह माना जाएगा कि आपने समाज के जो नैतिक मूल्य है, ठीक, मानदंड है, उसको आपने तोड़ा है। क्यों, क्यों भाई, क्यों? अब देखिए क्यों, क्यों, क्योंकि जब ये लोक जनरीति था, समझिएगा, जब आप जनरीति को समझो, ये है जनरीति। जब जनरीति में देखो ये इसको एक समूह मान रहा है ना, ठीक, लेकिन जब समूह में इसी जनरीति में जब लोक कल्याण की भावना जुड़ जाती है, लोक कल्याण की भावना जुड़ जाती है, ठीक, सोशल वेलफेयर की बात, सोशल वेलफेयर, की बात जुड़ जाती है तब ये बदल जाता है लोकाचार में, लोकाचार में। अर्थात मोर्स कुछ और नहीं है, मोर्स जो है, ठीक है, वो लोक कल्याण की भावना से युक्त जनरीतियां ही हैं, ठीक है। अब बताओ, अगर जनरीति को आपने फॉलो नहीं किया, चलो समझ में आता है, कुछ लोगों का वो एक निश्चित मानदंड था, लेकिन अब ये तो इसमें लोक कल्याण की भावना जुड़ी है। जब कोई ऐसा विषय जो लोक कल्याण की भावना जिसमें जुड़ी होती है, अगर कोई व्यक्ति इसका उल्लंघन करेगा तो क्या होगा उसके साथ, आपको पता है, उसको समाज से बहिष्कृत कर दिया जाएगा, उसको समाज द्वारा दंड दिया जाएगा। अर्थात इससे पहले जो जनरीति था, यहाँ पर कोई दबाव नहीं था, सामाजिक दबाव, लेकिन इस लोकाचार को करने के लिए आपके ऊपर सामाजिक दबाव दिया जाएगा, सामाजिक दबाव दबाव दिया जाएगा। जैसे कि कपड़ा पहनना एक जनरीति है, सब कर रहे हैं, लेकिन लड़का है उसको लड़के का ही कपड़ा पहनना है। अगर सलवार सूट पहन के निकल जाओ तो क्या होगा, ठीक है, हंसी के पात्र होगे। तो पहला तो हंसी के पात्र होगा, वो क्या किस कैटेगरी में आएगा, वो आएगा हमारा जनरीति की कैटेगरी में। लेकिन अगर बिना कपड़ा के निकल गए तो वो कौन से कैटेगरी में आएगा, ठीक, वो आएगा आपका लोकाचार के कैटेगरी में। समझ में आ रहा है, ठीक। जैसे कि एक और चीज, एक और भावना है, एक और इसमें विचार है, जैसे कि शादी करना है आपको, विवाह करना है, ठीक, तो समाज में विवाह करना है तो ये तो पता है कि विवाह करना ही है, ठीक, लेकिन कहाँ से करना है, किस ग्रुप से करना है, अपनी जाति में करना है कि अपनी जाति से बाहर करना है। तो जब आप अपनी जाति के अंतर्गत करते हो, ठीक है, तब उसको हम क्या माना, देखिए समाज में यह नियम है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने समाज के अंदर से ही विवाह करना है, तो वह लोकाचार है। क्यों? क्योंकि अगर आप लोकाचार का उल्लंघन करोगे, अगर आप इंटरकास्ट मैरिज करोगे, तो समाज क्या करता है, समाज से बहिष्कृत कर देता है। हालांकि कानूनी हिसाब से यह गलत है, कानून जो है इस प्रकार के विवाह का संरक्षण दे रहा है, लेकिन सामाजिक कानून जो है, ठीक है, जो आम बोलचाल की भाषा में, आम लोगों की भाषा में, ठीक, ये समाज का नियम है। यानी कि, ठीक है, ध्यान रखिएगा, जैसे कि अंतरजाति विवाह, intercaste marriage, inter caste marriage, ठीक, अगर कोई व्यक्ति इंटरकास्ट मैरिज कर देता है, ठीक है, तो समाज के लोग इसको क्या करते हैं, बहुत सारे प्रतिबंध लगा देते हैं, कठोर प्रतिबंध, प्रतिबंध। और मैं आपको बता दूं, औपचारिक जो कानून है उस कानून से ज्यादा पर, ज्यादा मजबूत कौन होता है, सामाजिक, क्योंकि समाज के स्तर तक वह कानून जो है प्रभावी नहीं हो पाता, बहुत नीचे लेवल तक प्रभावी नहीं होता है। हालांकि ठीक है, इंटरकास्ट मैरिज को सरकार ने मान्यता दे के रखा है, कानून के तहत उसको संरक्षण दे के रखा है, लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे समाज हैं जहां पर ये लोकाचार की कैटेगरी में आते हैं। अगर कोई व्यक्ति इंटरकास्ट मैरिज कर लेता है तो उस पर प्रतिबंध आरोपित होता है, ठीक है। हालांकि वो व्यक्ति पुलिस और न्यायालय के पास जा सकता है, ठीक, उसके द्वारा वो संरक्षण प्राप्त कर सकता है, मगर फिर भी, ठीक है, अब मान लो समाज में हो आप, अब समाज में आपसे बातचीत करने के लिए तो आप वो कानून प्रभावित नहीं करेगा कि जाओ तुमको रोज उसके पास पांच मिनट बैठ के बात करना है, नहीं करेगा बात, क्या दिक्कत है। चलो कानून के हिसाब से वो नहीं छोड़ पा रहे हैं, ठीक है, वो आपको समूह में रख लेंगे, लेकिन वो किसी भी प्रकार का लेन देन, किसी प्रकार का बात व्यवहार उसको रोक देंगे, क्या करोगे। तो सामाजिक जो मतलब औपचारिक कानून की बात कर रहा हूं मैं, ठीक, जो नियम कानून है जो कानूनी संस्थाओं द्वारा, उससे ज्यादा प्रभावी कौन सा कानून होता है, तो सामाजिक कानून होता है। इस चीज को समझ लीजिए, एग्जाम पे अगर आएगा तो आप इस चीज को कोट करिए कि औपचारिक कानून के अपेक्षा अनौपचारिक कानून अर्थात ये जनरीतियां, ये लोकाचार, ये ज्यादा प्रभावी होती हैं। अब देखिएगा, ठीक है, महा इसी के बारे में आपको बता दूं, लमले एक सामाजिक वैज्ञानिक हुए हैं, समाजशास्त्री लमले, इन्होंने कहा था कि यह आचरण का नियंत्रण है। ध्यान रखिएगा ये क्या है, अच्छा एक्चुअली में ये वाला कहाँ गया कंसेप्ट, ये वाला कंसेप्ट लमले ने ये वाला कंसेप्ट दिया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा, लमले ने बताया था कि जब जनरीतिया में लोक कल्याण की भावना जुड़ जाती है तो वह लोकाचार बन जाता है। परिभाषा के रूप में आप लिख लीजिएगा। एक और व्यक्ति का नाम आएगा समाजशास्त्री मैकाइवर एंड पेज, इन्होंने लोकाचार को क्या बताया था, ध्यान रखिएगा, ये आचरण का नियंत्रक है, आचरण का नियंत्रक है, regulator of behaviour, regulator of behaviour. आया समझ में? यानी कि हम जो आचरण करते हैं उस आचरण का नियंत्रण कौन करता है, यही लोकाचार करता है, मोर्स करता है। आया समझ में? तो बहुत सिंपल सा तरीका है, ठीक है। लोकाचार और इसमें इसमें अंतर भी पूछा जाएगा, इसमें समानता भी पूछा जाएगा। समानता क्या है, ठीक, ये एक लीनियर तरीके से डेवलप होता है, ठीक, ध्यान रखिएगा। सबसे पहले विचार आता है, विचार समूह अपनाता है, समूह के बाद जनरीति आती है, जनरीति जब पीढ़ी दर पीढ़ी चलती है तो वो प्रथा बन जाती है, उस प्रथा के बाद, ठीक है, ध्यान रखिए, जनरीति से या तो प्रथा की तरफ चल जाओ या जनरीति से सीधा लोकाचार की तरफ चल जाओ। प्रथा वह होता है जो पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होती है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी से तीसरी पीढ़ी, ठीक है। लेकिन जब उसी जनरीति में या उसी प्रथा में जब समूह कल्याण की भावना जुड़ जाती है तो वह लोकाचार बन जाता है, मोर्स बन जाता है। तो इस सेशन में, इस कंसेप्ट वाली सीरीज में आज हम आपको ये बता रहे हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक नोटिस भी दे देता हूं, एक सूचना भी दे देता हूं। ये सूचना है कि हमारा जो CGPSC mains course चल रहा है, ये चालू हो रहा है हमारा 6 जून से। एक तो ऑलरेडी हमारे यहाँ चल रही है, ये एक नया बैच है, ठीक है, नया बैच जो कि 6 जून 2023 से ये प्रारंभ हो रहा है। इसका जो अवधि है 10 महीने का, और हम जो है इसी तरीके से, जिस तरीके से अभी हम पढ़ रहे हैं या जैसे जिस तरीके से हम पढ़ा रहे हैं जिन विषयों को, इसी तरीके से हम उसको हैंडल करते हुए चलेंगे। हमारा प्रयास रहेगा कि जो भी कंसेप्ट है वो आपके विजुअल हो, ठीक है। समाज में से देखिए, समाज केवल समाज की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, जैसे मेरा विषय रहेगा समाजशास्त्र, दर्शन शास्त्र, तो इन विषयों के साथ हम डील करेंगे इसी तरीके से, ठीक, ताकि आपको जो मूल अवधारणाएं हैं, ठीक, वो पूरी के पूरी तरीके से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं कि ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी और अगर आप चाह रहे हैं कि Competition Community के साथ आप जुड़ें, आप अपने Mains की तैयारी को और शार्प करना चाह रहे हैं, तो आप बिल्कुल इस तरीके से इस तारीख को आप बिल्कुल आइए, 6 जून को आप डेमो क्लासेस अटेंड कीजिए, डेमो क्लास अटेंड कीजिए, देन आफ्टर आप अपना डिसीजन रखिए। देखिए, तैयारी करना है, सबको अपना एम पाना है और इस एम को प्राप्त करने के लिए हम आपका एक अलग तरीके से आपका सहयोग कर सकते हैं। हमारा सहयोग कुछ इस प्रकार से रहेगा कि हर विषय के अनुभवी शिक्षक आपके पास रहेंगे, आपको पढ़ाएंगे, आपको यहाँ पर अलग-अलग प्रकार की सुविधाएं दी जाएंगी जो कि ऑलरेडी आपको पता है, जो Competition Community के बारे में जानते हैं उनको पता है कि हम यहाँ पर किस किस प्रकार की फैसिलिटीज़ दे रहे हैं। हम आपको प्रिंटेड नोट्स देंगे ताकि आप उसको हमेशा रेगुलर पढ़ते रहें। हम आपको हमारे यहाँ जो क्लास, हम जिस क्लास को पढ़ाएंगे उसका पीडीएफ भी आपको अवेलेबल कराएंगे। जैसे अभी मैंने पढ़ाया, ये पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। हमारे यहाँ फ्री में लाइब्रेरी है, आपको बिना अतिरिक्त शुल्क के आप इस लाइब्रेरी का फ़ायदा उठा सकते हो। आपको हम हमेशा बीच बीच में, देखिए ये क्या है, Mains है, अब Mains में बिना लिखे काम होने वाला नहीं है। जानना अलग है, नॉलेज अलग है। हर एक व्यक्ति जो बहुत पढ़ लिया है, अगर प्रीलिम्स पास कर लिया है तो ये मान के चलो कि उसके पास नॉलेज है। अब बात आता है, बात आ जाती है अब लेखन शैली में, ठीक है। लेखन शैली के स्तर में बहुत लोग पिछड़ जाते हैं। कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि हमारा तो नॉलेज बहुत है, हम कर लेंगे, लेकिन वो अभ्यास नहीं करते, ना तो टेस्ट सीरीज लगाते हैं, ना तो इस प्रकार का क्लास करते हैं। तो क्लास करने का फ़ायदा ये है कि हम आपको बहुत आसान तरीके से जितने सिलेबस है, सातों पेपर, सातों पेपर को आपके आंख के सामने से एक स्टैंडर्ड टाइम में बहुत अच्छे क्वालिटी के रूप में प्रेजेंट कर देंगे। बस आप उस चीज़ को एक्वायर करो, कैच करो, ग्रैब करो, ठीक है। बस इस सीरीज को हम यहीं पर कंप्लीट कर रहे हैं। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर Visit करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।